हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, बाबा Bageshwar dham sarkar यानी कि पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री, जिन्होंने अभी हिंदू राष्ट्र घोषित कर दिया है हमारे भारत को। हाँ, भारत हिंदू राष्ट्र है, ऐसा बागेश्वर सरकार ने घोषित कर दिया है। और दोस्तों, इस घोषणा के पीछे बहुत बड़ी चाल भी हो सकती है, बहुत बड़ा पॉलिटिक्स भी हो सकता है, क्योंकि हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र बनाकर दम लेंगे, ऐसा Bageshwar dham sarkar कहते हैं। हाँ, उनके पीछे बहुत बड़े नेताओं का हाथ हो सकता है। हाँ, साधु संत, पब्लिक, वो सब तो उनके साथ में ही है, दूसरे धर्मगुरु वगैरह सब साथ में, क्योंकि उनका कहना है पाकिस्तान, बांग्लादेश मुस्लिम राष्ट्र तो भारत हिंदू राष्ट्र क्यों नहीं, और हमारा राष्ट्र तो सनातनी राष्ट्र है। जैसे कि उन्होंने नारा भी दिया है कि मेरा नारा है कि तुम मेरा साथ दो, मैं तुम्हें हिंदू राष्ट्र दूंगा। और हर किसी का चैलेंज स्वीकारने के लिए वह तैयार हैं। वह कहते हैं कि आ, हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए संविधान में भी संशोधन किया जा सकता है और हिंदू राष्ट्र का उद्घोष विरोधियों पर आक्रोश, इस तरह का एक नारा भी लगाया है। क्योंकि इनकी जब ऐसा अच्छा काम करने जाएंगे तो विरोधी लोग भी स्वाभाविक पैदा होते ही रहेंगे। इसलिए वो कहते हैं कि मैं किसी से डरता नहीं हूँ, चाहे मेरी जान ही चली जाए, लेकिन मैं अब भारत को हिंदू राष्ट्र बनाकर रहूँगा। सिर्फ आप लोगों के साथ सहकार की हमें ज़रूरत है। और इस बारे में बाबा बागेश्वर धाम को धमकियां भी मिली हैं, जान से मारने की धमकियां मिली हैं, जिसके एवज पर जंतर मंतर पर जो धर्म संसद हुआ था उसमें जेड प्लस सिक्योरिटी की मांग भी की गई थी। और भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने का जो ऐलान किया है वह बहुत ही अच्छा है, जनता उनका साथ दे रही है। और जितने भी धर्म गुरु हैं, सनातनी हैं, जो सनातनी यानी कि से दूसरे उसमें गए हुए हैं, वह भी उनका साथ दे रहे हैं। पब्लिक भी देखिए जैसे साथ दे रही है, राहुल गांधी जी भी उनका साथ दे रहे हैं, सभी उनका साथ दे रहे हैं दोस्तों। और बड़ी बात तो ये है कि जो वृंदावन के कथाकार हैं श्री श्री अनिरुद्धाचार्य जी, वह भी इनके इस महायज्ञ में शामिल हैं। हाँ, तो उन्होंने भी सबको कहा है कि सावधान हो जाओ, Bageshwar dham sarkar के बाद, यानी कि भड़क कर उनने कहा कि हिंदू राष्ट्र तो बनकर ही रहेगा, क्योंकि हिंदू राष्ट्र ही हमारा है और हमारा ही था और हमारा ही रहेगा।
और हाँ दोस्तों, साथ में वो लोग ये ज़रूर कहते हैं कि हिंदू राष्ट्र रहेगा। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप धर्म परिवर्तन करके हिंदू बन जाओ। मुसलमान मुसलमान रहेगा, ईसाई ईसाई रहेगा, पंजाबी पंजाबी रहेगा, जैन जैन रहेगा, क्योंकि वो धर्म है ही नहीं, वह तो एक पंथ है, इसमें से निकले हुए, यानी एक शाखा की डाली हैं। और अनिरुद्धाचार्य जी तो बागेश्वर धाम भी पहुँचे, उनसे मिले, विथ फैमिली गए हुए थे और उनका सपोर्ट भी किया, काफ़ी सपोर्ट किया। हाँ, ऐसे और भी धर्म गुरु लोग सपोर्ट कर रहे हैं, सिर्फ शंकराचार्य जी को छोड़कर वह कुछ सवाल उठा रहे हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो मेरा कैसा लगा आपको ज़रूर बताइए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।